नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
15 अगस्त के बाद सुखाड़ घोषित होगा Jharkhand कृषि मंत्री। सुखाड़ पर चर्चा का जवाब देते हुए कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि राज्य में जिस तरह का वर्षापात हुआ है वह चिंता का विषय है। सरकार भी इसको लेकर चिंतित है। पिछले कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री के साथ इस विषय पर चर्चा हुई है। सुखाड़ की पहली बार स्थिति नहीं बनी है, पहले भी Jharkhand सुखाड़ और अकाल की चपेट में रहा है। उन्होंने कहा है कि सरकार ने एक नहीं कई बैठकें की है। कृषि विभाग की तरफ से मुख्यमंत्री और आपदा प्रबंधन विभाग को स्थिति से अवगत करा दिया गया है। अब तक छः लाख नवासी हजार हेक्टेयर भूमि पर फसल का आच्छादन हुआ है, जबकि राज्य में कृषि योग्य भूमि सत्ताईस लाख हेक्टेयर है, यानी हम लोग अब तक पैंतीस प्रतिशत लक्ष्य प्राप्त किए हैं। कृषि मंत्री बादल ने कहा है कि वर्षापात पचास प्रतिशत से कम हुआ है, स्थिति ठीक नहीं है। सरकार शीघ्र मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक बैठक करने जा रही है। वैकल्पिक फसल योजना पर भी सरकार काम कर रही है। पाँच लाख नए राशन कार्ड की व्यवस्था भी की जा रही है। नाग पंचमी आज सात नाग देवता की करे पूजा। इस बार 2 अगस्त यानी मंगलवार को नाग पंचमी है। घर घर नाग देवता की पूजा होगी। सावन के महीने में नाग देवता की पूजा की परंपरा आदिकाल से चली आ रही है। बता दें, भगवान शिव के साथ नाग देवता का महत्व इसी बात से लगाया जा सकता है कि यह हमेशा भगवान शिव के गले में हार की तरह विराजमान रहते हैं। शास्त्रों में भी नाग देवता की पूजा की उल्लेखता मिलता है। यही वजह है कि हिंदू समुदाय के घरों में हर साल सावन में नाग पंचमी पर नाग देव की पूजा की जाती है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में अब पहली कक्षा में छः वर्ष के बच्चों का नामांकन। सरकारी स्कूलों में पहली कक्षा में नामांकन छः वर्ष के बच्चों का ही होगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के आलोक में इसका अनिवार्य रूप से अनुपालन नामांकन में कराया जाएगा। राज्य के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा इस बाबत दिए गए निर्देश का हवाला देते हुए सभी जिला शिक्षा अधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेजकर इसे स्कूलों में लागू करने को कहा है। इससे पहले केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के निदेशक ई नवीन निकोलस ने राज्य के शिक्षा सचिव को पत्र भेजकर सभी राज्यों में नामांकन में एकरूपता लाने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति की व्यवस्था को लागू करने को कहा था। बता दें, इसमें कहा गया था कि तेरह राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में पाँच वर्ष तथा इक्कीस राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में छः वर्ष के बाद नामांकन पहली कक्षा में लिया जा रहा है, जबकि सभी राज्यों में नामांकन में एकरूपता होनी चाहिए।
Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की तबीयत बिगड़ी, एयर एंबुलेंस से ले जाए गए चेन्नई। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को एयर एंबुलेंस से चेन्नई ले जाया गया। इस दौरान मुख्यमंत्री Hemant Soren भी रांची एयरपोर्ट पर मौजूद थे। बता दें कि सोमवार को सदन के अंदर शिक्षा मंत्री की तबीयत बिगड़ गई। सीने में दर्द और सांस लेने में परेशानी के बाद आनन फानन में उन्हें एंबुलेंस से रांची के पारस अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन तबीयत में सुधार नहीं होता देख उन्हें शाम आठ बजकर तीस मिनट पर एयर एंबुलेंस से चेन्नई ले जाया गया। इससे पहले मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पारस हॉस्पिटल जाकर शिक्षा मंत्री का हालचाल जाना। सीएम के अलावा मंत्री मिथिलेश ठाकुर और हफीजुल हसन ने भी अस्पताल जाकर उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली। बता दें, पारस हॉस्पिटल के डॉक्टर राजीव रंजन सिन्हा ने कहा है कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के लंग्स में संक्रमण पाया गया, लिहाजा बेहतर इलाज के लिए उन्हें एमजीएम हॉस्पिटल चेन्नई भेजा गया है। सत्ता के लिए तड़प रही भाजपा, जनता की अदालत में मिलेगा जवाब, सीएम Hemant. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को भाजपा पर निशाना साधा। बंगाल से कांग्रेस के तीन विधायकों की सरकार को अस्थिर करने के प्रयासों से संबंधित सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा है कि भाजपा सत्ता के लिए तड़प रही है। भाजपा की हालत बिन पानी वाली मछली की तरह हो गई है। भाजपा की सत्ता में आने की तड़प यह बताने के लिए काफ़ी है कि वह सत्ता के बगैर एक पल भी जी नहीं सकती। भाजपा की गंदी राजनीति का एक चेहरा देखने को मिला है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इसे लोकतंत्र पर हमला बताते हुए कहा कि इनकी हरकतों से हम न पहले विचलित थे न आज। इनकी गतिविधियों से जुड़ी बातें आगे भी सामने आती रहेगी और हम बताते रहेंगे। सरकार गिराने के आरोप से भाजपा का इनकार, दीपक प्रकाश। सोमवार को भारतीय जनता पार्टी के Jharkhand प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने सोरेन सरकार को गिराने के कांग्रेस के आरोपों को गलत बताया है। प्रकाश ने कहा है कि धन शोधन मामले में पश्चिम बंगाल पुलिस द्वारा पकड़े तीनों कांग्रेस विधायकों से भाजपा का कोई लेना देना नहीं है। दीपक प्रकाश ने सोरेन सरकार को गिराने के आरोपों पर कहा है कि निराधार आरोप लगाए जा रहे हैं। सच तो यह है कि कांग्रेस विधायकों की गाड़ी में पैसा पकड़ा गया है, कांग्रेस को इसका जवाब देना चाहिए। प्रकाश ने आगे कहा है, सच यह है कि Hemant Soren सरकार पर भ्रष्टाचार का आरोप है जिससे वो बच रहे हैं। कंफ्यूजन फैलाकर असली मुद्दों से ध्यान भटकाया जा रहा है। कांग्रेस विधायक द्वारा जीरो एफआईआर दर्ज कराने को लेकर भाजपा अध्यक्ष ने कहा है कि यह पूरी तरह से बोगस एफआईआर है।
विश्व स्तनपान सप्ताह, Jharkhand में विशेष स्तनपान दर पचहत्तर प्रतिशत। सात अगस्त तक विश्व स्तनपान सप्ताह मनाया जाएगा। उद्देश्य यह है कि स्तनपान को बढ़ावा देना, क्योंकि मां का दूध शिशुओं के लिए अमृत समान होता है। बता दें, शिशु के लिए स्तनपान सर्वोत्तम आहार और मौलिक अधिकार है। मां का दूध शिशु के लिए मानसिक विकास, शिशु को डायरिया, निमोनिया, कुपोषण से सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। मानसिक और शारीरिक विकास भी होता है। स्तनपान से महिलाओं को भी फायदा मिलता है। चिकित्सकों के अनुसार वर्तमान में मां स्तनपान कराने को लेकर जागरूक हो रही है। जागरूकता के कारण ही अस्पताल में प्रसव करा रही है। सावन की तीसरी सोमवारी पर दो लाख से अधिक कंवरिया पहुंचे बाबा धाम। राजकीय श्रावणी मेला 2022 के तीसरी सोमवारी पर बाबा धाम में श्रद्धालुओं का जनसैलाब उमड़ पड़ा। बता दें, दो लाख से अधिक कंवरियों के जलार्पण करने की संभावना है। सोमवार की सुबह से कांवरियों का रैला उमड़ा है। इससे पहले रविवार की रात तक करीब दो लाख से अधिक कांवरिया बाबा धाम पहुंच चुके थे। बाबा का जलार्पण करने के लिए श्रद्धालु रविवार की देर रात से ही कतारबद्ध होकर अपने होल्डिंग पॉइंट में विश्राम कर रहे थे। रात्रि दो बजे तक श्रद्धालुओं की कतार कुमैठा स्टेडियम परिसर में बनाए गए होल्डिंग पॉइंट तक पहुंची थी। वोटर आईडी को करे आधार से लिंक, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि नए वोटर्स का रजिस्ट्रेशन अब और आसान हो गया है। अब नए मतदाताओं को पंजीकरण के लिए चार आहारता तिथि एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर मिलेगी। इसकी शुरुआत सोमवार एक अगस्त 2022 से हो रही है। अब मतदाता वोटर्स कार्ड को आधार कार्ड से लिंक भी कर सकेंगे। ये जानकारी उन्होंने सोमवार को आयोजित प्रेस वार्ता में दी है। विश्व स्तनपान सप्ताह का शुभारंभ कर Jharkhand की मंत्री जोभा मांझी बोली, ग्रामीण महिलाओं को करे जागरूक। Jharkhand की महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा मंत्री जोभा मांझी ने कहा है कि हम सभी को ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को जागरूक करने का काम करना है। उनके बीच जो भ्रामक तथ्य प्रचलित है उन्हें खत्म करना है। एक अगस्त से सात अगस्त तक चलने वाले इस विश्व स्तनपान दिवस को केवल एक सप्ताह के लिए नहीं बल्कि साल के तीन सौ पैंसठ दिन करना है। गर्भवती महिलाओं एवं धात्री महिलाओं को इससे महत्व के बारे में बताना है। हाई कोर्ट के अधिवक्ताओं ने कार्य बहिष्कार लिया वापस। Jharkhand high court advocate association ने अधिवक्ता राजीव कुमार की गिरफ्तारी के विरोध में लिए गए कार्य बहिष्कार को वापस ले लिया है। अब अधिवक्ता कल से नियमित समय पर कार्य करेंगे। वहीं एसोसिएशन की ओर से हाई कोर्ट में फाइल किए गए हैबियस कार्पस मामले पर कल सुनवाई होगी। हाई कोर्ट ने एडवोकेट एसोसिएशन की आग्रह पर सुनवाई के लिए कल की तिथि निर्धारित की है। इसके बाद एसोसिएशन ने बहिष्कार वापस लिया। बताते चले कि Jharkhand हाई कोर्ट के अधिवक्ताओं ने गिरफ्तारी के विरोध में कार्य बहिष्कार किया था।
रांची के अधिवक्ता राजीव कुमार ने मांगे थे 10 करोड़ रुपए। रांची के अधिवक्ता की कोलकाता में हुई गिरफ्तारी को लेकर कोलकाता पुलिस के संयुक्त आयुक्त मुरलीधर शर्मा ने कहा है कि अधिवक्ता राजीव कुमार ने कोलकाता के एक व्यवसायी के खिलाफ रांची उच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर की थी। उन्होंने उस व्यवसायी से और जनहित याचिका वापस लेने के बदले में पैसे की मांग की थी। अधिवक्ता की ओर से जनहित याचिका वापस लेने के लिए 10 करोड़ रुपए की मांग की जा रही थी। पहले चार करोड़ और फिर एक एक करोड़ पर बात हुई। इसी एक करोड़ रुपए में से कल पचास लाख की पहली किस्त का भुगतान किया गया, जहां उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया गया। विधायक सरजू राय ने सीएम को चुप्पी तोड़ने को कहा। जमशेदपुर पूर्वी से विधायक सरजू राय ने कैश बरामदगी मामले से जुड़े Jharkhand के तीन विधायकों को लेकर सीधा मुख्यमंत्री Hemant Soren पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से उनके विधायक प्रतिनिधि ईडी की हिरासत में हैं, उनके प्रेस सलाहकार से पूछताछ के लिए समन किया गया है। ऐसे में सीएम को चुप न रहकर बोलना चाहिए। उन्होंने Jharkhand की मौजूदा राजनीति को लेकर संस्कृत के एक श्लोक मौन स्वीकृत लक्ष्मण को उद्धृत किया और कहा कि चुप्पी तोड़िए साहब, राज्य की छवि पहले ही खराब है। संसदीय राजनीति के लिहाज से Jharkhand में यह विचित्र प्रकृति बन रही है जो पूरे सिस्टम को खोखला कर रही है। Jharkhand में वाहनों के फैंसी नंबर की होगी नीलामी। कार और बाइक के लिए फैंसी नंबर लेने का चलन तेजी से बढ़ा है। लोग अपने वाहन को दूसरों से अलग दिखाने के लिए फैंसी नंबर लेते हैं। बता दें, यह नंबर साधारण नहीं होते, लोग इसके लिए लाखों रुपए तक खर्च करते हैं। हालांकि अब फैंसी नंबर को Jharkhand में नीलामी करने की तैयारी चल रही है। इसके लिए विभागीय स्तर पर काम चल रहा है। नीलामी प्रक्रिया शुरू होने में लगभग तीन माह का समय लगेगा। वर्तमान में फैंसी नंबरों के लिए एक लाख तक का चार्ज है। बता दें, इन नंबरों के लिए ग्यारह हज़ार से लेकर एक लाख रुपए तक का चार्ज लिया जाता है। गिरफ्तार विधायकों से मांगा जा रहा साक्ष्य, नहीं मिल रहा जवाब। कोलकाता में गिरफ्तार Jharkhand कांग्रेस के विधायक इरफान अंसारी, नमन बिक्सल कोगाड़ी और राजेश कच्छप से पुलिस ने लगातार पूछताछ की, लेकिन वो जब्त पैसों के बारे में कोई ठोस जवाब नहीं दे सके। उनसे बरामद पैसे के अलावा अन्य सवाल भी पूछे गए, लेकिन संतोषजनक जवाब नहीं मिला, जिसके बाद दोपहर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं इस मामले की जांच का जिम्मा सीआईडी को दिया गया है। Jharkhand के टांगीनाथ धाम जा रही गाड़ी पेड़ से टकराई, तीन की मौत, नौ घायल। Jharkhand के लातेहार जिले के महुआ डांड थाना क्षेत्र के बांस करचा ग्राम के पास सोमवार की सुबह बोलेरो दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस दुर्घटना में लातेहार प्रखंड के बेंदी ग्राम निवासी दशरथ सिंह 35 वर्षीय व उनकी पत्नी की मौत हो गई, जबकि लातेहार सदर अस्पताल लाने के क्रम में घायल बरवाडीह के केड़ निवासी पुष्पा देवी की भी मौत रास्ते में हो गई।
इस हादसे में नौ लोग घायल हैं, इनका इलाज चल रहा है। बता दें, तीन की हालात नाजुक है। बताया जा रहा है कि ये गुमला के टांगीनाथ धाम में पूजा करने जा रहे थे। इसी दौरान इनकी गाड़ी असंतुलित होकर पेड़ से टकरा गई। गुमला सदर अस्पताल में महिला व गर्भ में पल रहे बच्चे की मौत, लापरवाही का आरोप। गुमला सदर अस्पताल में मुरकुंडा पतरा टोली गांव के ढोनू खड़िया की तीस वर्षीय पत्नी सुशीला खड़ियाइन व गर्भ में पल रहे बच्चे की मौत हो गई। परिजनों ने अस्पताल पर लापरवाही का आरोप लगाया है। परिजनों के अनुसार गर्भवती सुशीला को अस्पताल में भर्ती करने के बाद भी सही से इलाज नहीं हुआ, जिस कारण जच्चा बच्चा की मौत हो गई। जब परिजनों ने मौत का कारण पूछा तो अस्पताल के कर्मियों ने परिजनों के साथ दुर्व्यवहार भी किया है। मृतक के पति ढोनू ने कहा है कि रविवार दिन के दो बजे पेट दर्द होने पर सुशीला को अस्पताल लाए। लोहरदगा में सड़क दुर्घटना में नौ मृतक के आश्रितों को मिलेगा मुआवजा। उपायुक्त लोहरदगा डीसी डॉक्टर बाघमारे प्रसाद कृष्ण की अध्यक्षता में सोमवार को जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक हुई। बैठक में सड़क दुर्घटना में मृत कुल नौ लोगों के आश्रितों को आपदा के तहत मुआवजा भुगतान की स्वीकृति समेत विभिन्न मुद्दों पर चर्चा हुई। बता दें, पिछले साल चक्रवाती तूफान से हुए फसल नुकसान के तहत मुआवजा के तौर पर कुड्डू और किस्को अंचल को कुल पंद्रह लाख इकसठ हजार एक सौ बयासी रुपये भुगतान किए जाने की स्वीकृति प्रदान की गई। वहीं चक्रवाती तूफान से क्षतिग्रस्त मकान पुनर्निर्माण मरम्मती के लिए किस्को, भंडरा एवं कैरो अंचल को कुल एक लाख तिरपन हजार रुपये के भुगतान की स्वीकृति प्रदान की गई है। खतियान आधारित स्थानीय नीति निर्धारण की उठी मांग। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र में शून्यकाल के दौरान खरसावां के जेएमएम विधायक दशरथ गगई ने खतियान आधारित स्थानीय नीति निर्धारण करने की मांग की। विधायक गगराई ने शून्यकाल में मामलों को उठाते हुए कहा है कि राज्य सरकार के अधीन तृतीय एवं चतुर्थ वर्गीय पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया में शत प्रतिशत स्थानीय युवाओं की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए राज्य की अपनी एक स्थानीय नीति परिभाषित होनी चाहिए। उन्होंने सदन के माध्यम से सरकार से मांग करते हुए कहा है कि राज्य में खतियान आधारित स्थानीय नीति का निर्धारण किया जाए। शुक्रवार को स्कूल बंद करवाने वालों पर प्राथमिकी का आदेश। उर्दू विद्यालयों को छोड़कर राज्य सरकार के सभी स्कूलों में रविवार को ही साप्ताहिक अवकाश रहेगा, चाहे स्कूल मुस्लिम बहुल क्षेत्र में ही क्यों न हो। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने इसे सख्ती से लागू कराने का आदेश सभी उपायुक्तों को दिया है। उन्होंने सोमवार को सभी उपायुक्तों को पत्र भेजकर कहा है कि जो भी स्थानीय लोग या शिक्षक राज्य सरकार के आदेश के विरुद्ध शुक्रवार को स्कूल बंद करते हैं, उनके विरुद्ध सख्त कार्रवाई करते हुए प्राथमिकी दर्ज कराने की कार्रवाई की जाए। सचिव ने उपायुक्तों से कहा है कि राज्य सरकार के सख्त निर्देश के बाद उन स्कूलों में शुक्रवार की बजाय रविवार को अवकाश शुरू हो तो गया, लेकिन यह भी सुनिश्चित कराए कि स्कूलों में दोबारा रविवार की जगह शुक्रवार को अवकाश शुरू न हो जाए।
Jharkhand में 50 प्रतिशत कम बारिश की सूचना, कृषि मंत्री। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि वर्षापात 50 प्रतिशत से कम हुआ है, स्थिति ठीक नहीं है। सरकार शीघ्र मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक बैठक करने जा रही है। वैकल्पिक फसल योजना पर भी सरकार काम कर रही है। वहीं पाँच लाख नए राशन कार्ड की व्यवस्था की जा रही है। जरूरत होने पर फिर से दीदी किचन शुरू किया जाएगा। सुखाड़ परिस्थिति का आकलन कर सरकार निर्णय लेगी। राशन कार्ड धारियों को भोजन के लिए सीधे पैसे देने का प्राविधान भी करने का विचार किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि वैसे तो सुखाड़ पर निर्णय अक्टूबर महीने में ही होती है, लेकिन विशेष परिस्थिति में अगस्त महीने में भी सुखाड़ की घोषणा की जाती है। अविनाश से नहीं संभल रही कांग्रेस। Jharkhand कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे को एक और विफलता हासिल होती दिख रही है। Jharkhand में पार्टी के क्रियाकलापों को देख रहे अविनाश पांडे यहाँ भी वही हास्य करते दिखे जा रहे हैं जो इनके प्रभारी रहते राजस्थान में हुआ था। पार्टी दो खेमों में बंटकर काम कर रही थी और सरकार गिरने तक की नौबत आ गई थी। बता दें, Jharkhand में भी सरकार और संगठन के बीच दूरियां बढ़ती जा रही है और कहीं न कहीं प्रभारी के तौर पर अविनाश पांडे कोई नियंत्रण करने में असफल रह रहे हैं। कांग्रेस गलियारों में इस बात की अधिक चर्चा चल रही है। Jharkhand में एकलौता सरना महादेव मंदिर, अच्छी बारिश के लिए आदिवासी करते हैं शिव पूजा। भगवान शिव का मंदिर तो हर जगह है, पर अलग अलग नामों से लोग इन्हें पुकारते हैं। बता दें, इनकी पूजा करते हैं, सावन में कांवर लेकर जल चढ़ाने पहुंचते हैं। देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ मंदिर तो दुनिया में मशहूर है, लेकिन Jharkhand में एकलौता ऐसा मंदिर है जिसे लोग सरना महादेव मंदिर के नाम से भी जानते हैं। यहाँ विशेषकर आदिवासी समुदाय के लोग अच्छी बारिश के लिए जल चढ़ाने पहुँचते हैं। न केवल Jharkhand बल्कि उड़ीसा से भी बड़ी संख्या में आदिवासी शिव भक्त यहाँ आते हैं। ऐसी मान्यता है कि सावन और आषाढ़ में यहाँ जलाभिषेक करने से बारिश झूम झूम कर होती है। किसानों के लिए यह बारिश अमृत की बूंदों के समान होती है। साहेबगंज के सर्वाधिक कालाजार प्रभावित बारह गांवों की बदलेगी तस्वीर। Jharkhand के साहेबगंज जिले के बोरियो, बरहेट, बरहरवा, मंडरो, पतना, तालझारी, उधवा प्रखंड क्षेत्र कालाजार से प्रभावित है। बता दें, इन सभी कालाजार प्रभावित प्रखंड क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा कालाजार प्रभावित प्रखंड क्षेत्र के गांवों में अब जिला प्रशासन विकास करेगा, जिसका रोड मैप तैयार कर लिया गया है। जिला प्रशासन द्वारा सभी चिन्हित गांवों में अब समुचित विकास किया जाएगा, जिससे इन गांवों की तस्वीर बदल जाएगी।
सुखाड़ के मुद्दे पर बीजेपी का अनोखा प्रदर्शन, टोकरी लेकर विधानसभा पहुँची नीरा यादव। Jharkhand विधानसभा में सोमवार का दिन हंगामेदार रहा। सुबह सत्र शुरू होने से पहले ही बीजेपी विधायकों ने किसानों के हुलिये में जबरदस्त प्रदर्शन किया। इनमें सबसे अनोखा ड्रामा और प्रदर्शन बीजेपी की महिला नेता नीरा यादव और अर्पणा सेनगुप्त ने किया। नीरा यादव बाकायदा टोकरी में ढूसका, चावल का बर्रा और मड़ुआ लेकर पहुँची थी। वहीं बार बार सादरी और नागपुरी भाषा में सुखाड़ के मुद्दे पर चर्चा कर रही सरकार पर निशाना साध रही थी। इस दौरान वह दोने में दूसरे नेताओं और पत्रकारों को ढूसका और अपने साथ लाए खाने का सामान भी दे रही थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.